ग्रामीण क्षेत्रों में पाँच हज़ार, शहरी क्षेत्रों में दस हज़ार रुपये किराया मिलेगा। himachal प्रदेश में राहत शिविरों में रह रहे प्राकृतिक आपदा प्रभावितों को प्रदेश सरकार बड़ी राहत दे रही है। घर क्षतिग्रस्त होने से राहत शिविरों में अस्थायी तौर पर रह रहे प्रभावित परिवारों को उपायुक्त आवासीय सुविधा प्रदान करने के लिए मासिक किराया दिया जाएगा। इसके तहत ग्रामीण क्षेत्रों के राहत शिविरों में रह रहे परिवारों को आवास किराए पर लेने के लिए पाँच हज़ार रुपये और शहरी क्षेत्रों के ऐसे परिवार को दस हज़ार दस हज़ार रुपये प्रति माह प्रदान किए जाएंगे। यह निर्णय मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने मंगलवार को दोपहर बाद वरिष्ठ अधिकारियों के साथ ओक ओवर में हुई बैठक के बाद लिया है। सरकार ने निर्णय लिया है कि योजना के तहत आवास की राशि उन परिवारों को प्रदान की जाएगी जो 12 सितंबर तक जिला प्रशासन की ओर से स्थापित राहत शिविरों में रह रहे हैं। प्रभावित परिवार की सबसे वरिष्ठ महिला सदस्य की सदस्य को यह राशि प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरित डीबीटी के माध्यम से प्रदान की जाएगी। यानी आवास का किराया प्रभावित परिवार के बैंक खाते में आएगा। प्रभावित परिवार जब अपने आवास में स्थानांतरित होगा तब मासिक किराया राशि बंद कर दी जाएगी। यदि किसी परिवार को उपयुक्त आवास उपलब्ध नहीं होता है तो वह राहत शिविर में रहना जारी रख सकता है। ये योजना 31 मार्च 2024 तक लागू रहेगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रदेश में भारी वर्षा के कारण प्रभावित हुए परिवारों को राहत प्रदान करने के लिए कई जिलों में अस्थायी तौर पर राहत शिविर स्थापित किए गए हैं। इनमें से बहुत से शिविर स्कूलों में हैं या मेक शिफ्ट आवास हैं। स्कूलों में शिविर होने से बच्चों की पढ़ाई पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। इसके इसके दृष्टिगत अस्थायी शिविरों में रहने वाले परिवारों को आवास किराए पर लेने के लिए प्रतिमाह किराया प्रदान करने का निर्णय लिया गया है।